के सानों के अंदोलन के बीच में अगर ये बार बार आवाज उठे कि हिंदुस्तान का परधान मंत्री नरिंदर मोदी जी पंजाब आएंगे तो बच के वापस नहीं जाएंगे और छोटे छोटे बच्चे हैं अपने घर से बच्चे लाएं उनके अंदर जहर बड़ा जा रहा है कल को अगर ऐची गटना खुई तो क्या होगा पूरे देश के अंदर का कभी किसी ने सोचने की कोशिश किये क्या इंदरा गांदी को नहीं मारा गया क्या इंदरा गांदी को मारने के बाद क्या चुराची के दंगे नहीं हुए क्या चुराची के दंगव के अंदर क्या बिहार हो महरास्टा हो दिल्ली हो किस तरीके से उन बिचारे बेकुसूर सिख बाईयों का कतल याम हुआ क्या था कि इंदरा गांदी को मारा और बेकु सात्राइंदूर सिccेल का कितले हाम हो गया permett मेद पंजाब दीन When travelers लगाने शती हधार बेगणा हो का herself कर्फ ये पंजाब के अंदर कि पित erreichen पंजाब के ढुन चाने आग लगाने वाले आग चली Training पूरी दुनिया में उन सिख भाईयों का क्या कसूर था ये आज फिर ये कहने वाले किसान अंदोलन के बीच में चंद तमाश भीन फिर कहूंगा किसान नहीं चंद तमाश भीन क्या पूरे देश के अंदर जो सिख समाज है क्या उनसे आपका कोई नाता नहीं है क्या उनके का करूड हिंदू समाज की पॉप्वलिशन हिंदुस्तान के अंदर क्या वो सिख धर्म के आगे गुर्दवारा साथ में सिर नहीं जुकाते हैं क्या आपको पंजाब के बाहर सिख लोगों का फिकर है क्या आप पंजाब को या हिंदोस्तान को कैनेडा बनाना चाहते है जब मरजी खालस्तान के जंडे उठाए हिंदोस्तान के खलाफ नारे लगाए और अपने घरों में चले किया ये थमाश भी नी का मुल्क बना रहे हैं हिंदोस्तान को पंजाब को पंजाब एक हिंदोस्तान का स्टेट है ने इस देश को बहुत कुछ दिया है पर ये कौन सा तरीका हुआ नया पीछे भी किसान अंदोलन हुआ क्या नारे लगे उस वक्त याद कीजिए आपने मेरी कई बार इंटर्वी क्या नारे लगे पहले हमने इंद्रा गांदी मारी मूधी अब हाँ तुमको मारेंगे फिर य नहीं रहे कि क्या कर रहे हैं वो पाकिस्तान जो बूखा हो चुका है नंगा हो चुका है जिसके पास खाने को रोटी नहीं हिंदोस्तान में हिंदोस्तान आज हमारे सिक धर्म का एक हक है हिंदोस्तान हमारा है हमारे गुरूगों ने कुर्बानी शहादत दी है और आप पा किसान अंदोलन के लीडर ये कहते कि तुमने गलत किया हम छमा मांगते हैं इतनी बड़ी गलती कर देना और पाकिस्तान के टुकड़ों पर पलने वाले कैनड़ा अमेरिका के अंदर पनू जासे लोग खुले आम वीडियो डाल रहे हैं खुले आम कि आप करतारपुर साब से ह हमारे हथियार त्यार खड़े हैं और हथियार लेके दिली को कूच कर दे यह उसकी उसकी वीडियो निकालके ढाली है अपने चैनल के अंदर कि दिली कूच कर ले कल को ट्रालियों में ट्रेक्टरों में जिस तरीके से बनाए हुए अंदर अगर उनके अंदर हथियार लेके एके 47 लेकर के जो पन्नू ने बयान दिया जो देश को तोड़ने की बात करता है जो पाकिस्तान के टुकडों पे पलता है जो चाइना के टुकडों पे पलता है हत्यार लेके दिल्ली गुच जाएं और कहें चलो पीम हाउस जिस तरीके से वो उस वक्त इनका काफला सही रास् अगर वो ही काफला उस वक्त इंडिया गेट पहुंच जाता जहां रास्टपती पूरी सरकार बैठी थी दुनिया के मिनेस्टरा बैठे थे अगर वो काफला वहाँ चले जाता तो क्या होता गोली चलती गोली चलती तो हमारे पे गोली चल गई आप ने कनून को तोड़ने की कोशिश क्यों की पर लाल किला तक था पर गोली नहीं चलती पुलिस मार खाती रही लोग तकलीफ में आते रहे पुलिस वालों को नीचे फेका गया दिली पुलिस के जवानों को सी आर पी सी आई सेफ के जवानों को पर उन्होंने हमारे सिख भाईयों के ओपर गोली नहीं जो राएंगे मार खाते रहें और अपना अपमान सैन करते रहें अगर वही काफला इन किसान अंदोलन के निताओं को पूछना चाहता हूँ अगर हिंदोस्तान के अपने सिख बाईयों से पूछना चाहता हूँ अगर यही अंदोलन इंडिया गेट की चले जाता तो फिर हलात क्या होते हैं और ये जो कह रहे हैं दिली में कूच करना आएए ने दिली में लाल कारपेट से स्वागत होना चाहिए आप अपनी मांगों को रखिए ना और जिस तरीके ने पन्नू ने ये स्टेटमेंट दिया कि राजस्तान जमू किश्मीर पंजाब के अंदर करत्पा करतारपुर साब का वो बॉर्डर जो नरिंदर मोदी जी ने गुर्दवारा साब मत्था टेकने के लिए खोला अगर वही हत्यार वहां से ले लीजिए अगर ट्रालियों में भरके अगर दिल्ली आ जाए तो कहने चलो कूच करो पीएम हाउस कूच करो चीफ जिश्टिस आफ इंडिया तो बताओ क्या ये देश को अफगानिस्तान बनाना चाते हैं ये देश को तल्बान बनाना चाहते हैं और उदर से अगर रास्ट्रपती की तरफ काफला बढ़े पी-म हाउस की तरफ काफला बढ़े उदर से गोली चले तो फिर तो हमारे सरदारों पर गोली चलेगी भी गलती कनून को कौन तो उड़ रहा है कौन है हमारे में जम्मेदर रोग सिक से समाज से बोलो बोल एना कोई है क्यों नहीं सिक समाज से मेरे भाई! पंजाब के बार गुर्दावारा पूरे हिंडिस्तान के गुर्दावरा साब को एकठे कीजिए संगत को अपने भाई भैन सब प्रिवारों को कठा कीजिए हजारों लोगों को संगत का एकठ कीजिए प्रेर करने के बाद मीडिया को बुला करके कहें यह हमारी शिक कौम को रोज बदनाम करने वाले हिंदोस्तान की प्राइम मिनिस्टर को आगे मारा हिंदोस्तान के प्राइम मिनिस्टर नेंदर मोधी जी जो आज पूरी दुनिया के अंदर उनका डंका बचता है जो आज पूरा देश उनको सलूट करता है हम बीजेपी के नहीं है पर हमारे हिंदोस्तान के प्राइम मिनिस्टर उनको मारने की बात है इनकी गलतियों से चुरासी के दंगे हुए, इनकी गलतियों से हमारे गलों में, हमारे परवारों के गलों में टैर डाल के हमें दिल्ली में अंदर बिहार के अंदर यूपी के अंदर रोदा गया, हमारे परवारों के परवार, इन लोगों के गलत नारों ने बरबाद कर दिय अभी तक हम पूरे देश से उठे नहीं हम प्लैन करके हिंदुस्तान छोड़ करके हम पंजाब में आगे पंजाब में फिर नारे इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा सिक समाच से कौन आगे आएगा एकी चीज हो सकती इसका सो बातों से एक हल जो ये गंदे नारों का मारने का ज दिल्ली में पिम हाउस कब जा कर लो दिल्ली में रास्टर पति भवन कब जा कर लो ये पंजाब को हमारे पंजाब को हमारी सिख कौम को बजनाम करने वाले हमारा इनसे कोई नाता नहीं है हमारे गुरुओं ने, गुरुतेह बहादर जी हिंद्धी चाधर गुरु गुबिन सिंह महराज उनके सहब जादे उन्होंने कुरबानी दी है देश की, ये भारत हमारा है हमारा इन गटिया नारे लगाने वाले, खालिस्तान के नारे लगाने वाले पी-एम को जान के मारने की दमकी देने वाले हमारा इनसे कोई नाता नहीं क्या जो दो लफज कहने में तकलीफ है क्या मेरा सवाल है मेरे सवाल पूछा जाते कि सारे सिख तो ऐसे नहीं तो उसका मैं एक ही जवाब देता हूँ मानता हूँ उसारे सिख ऐसे नहीं तो मेरे सिख भाई सामने क्यों ना आए गलत बात के लिए अगर हिंदोस्तान के परदान मंत्री को मारने की कोई परदान मंत्रियों मारने की बात कहें उसका खमयाजा हम चुराशी के दंगों में बुख चुके हैं इनकी गलतियों से बुख बुख चुके हैं शोचल मीडिया पे कहें कि हिंदू सिक नौ मास का रिच्ता है ये देश हिंदू मुसल्मान सिक हिसाईयों का देश है देश जले हमाला बाग के अंदर हिंदू मुसलमान सिक्षाईयों ने कुर्बानी शहादत दी है और हमारे घरमंदर साब में हिंदू मुसलमान सिक्षाईयों रोज नमस तक करते हैं हमारा देश एक मानवता का देश है हमारी कौम एक मानवता की मानवता के लिए हमारे समर्पन कर दिया पर वहीं दूसरी तरब जह सवाल जनमानस ज़िए उस पर कितना ज्यदा प्रभाव पढ़ रहा है। किसानों की मागे हैं कि क्या आप एक क्यांकर अच्छे प्यारा हिंदुस्तान के पत्रकार हैं आप कोई मेनत मज़ूरी करके रोटी कमाते हैं ना मेनत करते हैं ना आपका एक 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 यह काम है है न अच्छी चीजों को उठाना बुराईयों को लोगों के सामने रखना ऐसा करम मत करो आप मेहनत कर से आप चार घंटे अगर फस जाएंगे रस्ते में तो आपका काम तो खत्म है ऐसे हजारों लाकों लोग अरे दिली हिंदोस्तान का दिल है भई दिली के अंदर पूरी दुनिया से लोग आके हिंदोस्तान में दिली में समाए हुए हिंदोस्तान का दिल है दिली आप गुरगाओं के अंदर आप फरीदाबाद के अंदर आप घाजियाबाद के अंदर आप करनाल के रस्ते में सारे जाम कर देते हैं और लोगों के कारोबार बरबाद कर देते हैं पीछे कितनी एकनॉमिकली अपन कमजोर हुए पूरे हिंदोस्तान के अंदर पूरी दुनिया के अंदर हमारा कितना बड़ा देश का नुक्सान हुआ करोड़ों अर्बों का हमारे देश का नु रास्टा क्यों नहीं? ये अंदोलन यूपी क्यों नहीं? ये अंदोलन करनाटका क्यों नहीं? ये अंदोलन मदपरदेश क्यों नहीं? ये अंदोलन राजस्तान क्यों नहीं? ये अंदोलन बिहार क्यों नहीं? ये अंदोलन यूपी क्यों नहीं? ये अंदोलन का तरीका परबानियों से शहातों से तपों जपों से जो हमें ये पगड़ी की सुन्दर पहचान दी हर कौम हर धरम हर मदब का व्यक्ति इस गुरु मारच की दी हुई पगड़ी के आगे सिर्फ जुकाता है बदनाम कौन हुआ ये पगड़ी अब आप वहां पे करपाने निकाल लेते हैं आप ट्रेक्टरों के अंदर कहते हम दिल्ली में पहुंच जाएंगे आप कहते मशीने लेके पहुंच अरे सरकारे तो सरकारे होती है भई आगे भी तो फोर्स खड़ी है जो फोर्स के लोग है वो भी तो अपने भाई है ये नारा क्या था जैकिसान जैजवान एक मेजरी कौन उठाएगा अगर हमारे गुरू महराज के संदेशों को हमारे गुरूं की गुरू सहबानों की कुर्बानियों को हमारे गुरू नानक देव जी महराज जिनोंने स्लोगन दिये थे मानस की जाथ सब एक ही पहचान हो अवल अल्ला नूर उपाया कुदर्स के सब बंदे अगर आप उनके असूलों को भूल गए तो जैन दर्म के पास जाके उनसे सीख लीजिए मैं अभी चार दिन जैन दर्म के गुरुओं के साथ साथ चला उनके चरनों के साथ साथ चला वो कहते हमारे पाउं के नीचे एक कीड़ी भी मरनी नहीं चाहिए हम पूरी दुन मंतरी नरिंदर मोधीजी को दम की देते हैं जो सिρक्त गौम के आगे हमेशा सिर जुकाते हैं जो का नाम रख दिया वीर बालदवच वो गुरु गुबिन सिंग जी महराज एक तरफ किदारनात एक तरफ बद्रीनात बीच में हेमकुंड साब वहाँ लिफ्ट वारी कार चलाई जा रही है क्रेन वाली कार को चलाए जा रहा है जहां आदे गंटे में कितनी वहाँ पे लोगों की मौत हो जाती थी उन्होंने ये तो नहीं कहा ये हिंदूओं का है ये शिक का है उन्होंने कहा ये तो मानवता है मैं सिख दर्म के आगे सिर कवादियों की उन्होंने खत्म कर दी मैं फिर को मैं भीजेपी का नहीं हूँ सबसे ज्यादा अगर सिर्जुकाया जाता है तो सिक कौम के आगे नरंदर मोदी जी सिर्जुकाते हैं पर उसके इलावा हम उनको क्या देते क्या आप सोचते कि आने वाले टाइम के अंदर हमारे पंजाबी बच्चों का फ्यूचर क्या होगा हमारी पगडियों पे दाग लगता है जब रोज करपाने निकलती है जब रोज सिंदू बाडर के उपर दरने होते हैं गाली दी जाती है धमकिया जी जाती है पंजाब के अंदर ऐसा होता है तो मैं पूछना चाहता हूँ कि ह हमारी पगड़ी बदरामनी होती, लोग हमें काल को क्या कहेंगे, आज लोग हमारी इस पगड़ी पे बाते करने लग गए, इन चंद लोगों के कारण, हमारे बच्चों के फूचर खड़ाब दिया हैं, इन लोगों ने, कभी किसी हिसाई ने, कभी किसी हिंदू ने, कभी मेरे जैसे सैकुलर सिख ने कहा, यार चलो यार हम अगला रास्ता अपनाते, पर कितनी देर तक, ये पगड़ी जो मानवता की रक्षा के लिए, जिसकी पहचान मानवता है, उसको कितनी देर तक अपमानित होता जाएगा, कितनी देर तक, ये गुरू गुबिन सिंग की कुर्वानियों की, उनके सहब जारों की, हमारे सिख धर्म के गुरूओं की, तपो जपो से सजाई होई, ये पगड़ी कितनी देर तक, पूरे हिंदुस्तान में चुप रहेगी, इस मुल्क के अंदर, अगर रोज हमारी सिख पगड़ी को बदराम, ये करने की कोशिश करेंगे, इसको तो सिख समाज से ही बोलना पड़ेगा, सिख समाज से वाज उठानी पड़ेगी, कोई और मजब और धर्म का वाज उठाएगा, दो मिंट में कह दे, तू फिरका प्रस, तू हिंदू, तू RSS, तू नफरत फिलता है, पर जो चन्द लोगों आप खालस तानी हो, जन्द लोगों की बात करता हूँ, किसानों की बाती बीच में जो तमाजमीन, जो रोज, फिरका प्रसि के नारे लगाते हो, जो रोज खालस्तान के नारे लगाते हो रोज उन लोगों को उजागर करते हो जिन्नोंने च्छती हदार बेगुनाहों का कतलयाम किया कि ये हमारे अरदर्च हैं तो शिच सिख कौम का बहुत बड़ा अपमान होगा इसके लिए पूरे हिंदुस्तान के सिख समाज को हाथ जो पूरे हिंदुस्तान पे बोजना पड़े डिफेंस पे बोजना पड़े आम पब्लिक पे बोजना पड़े माने पर गटिया नारे लगाने वाले पीम को मारने की दमकी देने वाले दिल्ली के ओपर कपजा करने की बात करने वाले दिल्ली के ओपर हगदर मचाने करने वाले हम इनके खलाफ को कहें तो सही क्यों नहीं बोलते हैं सिक्समाज मेरा सवाल है उनसे हम पूरे देश में रहते हैं यह देश हमारा है